So hi guys, welcome back in College Gyan24 partners of EduGrown. मैं हूं आशीष सिंह, आपका कॉलेज काउंसलर। आई होप आप सब लोग अच्छे और सेफ होंगे। सो यार, अगर आपने 11th twelfth Arts and humanities से किया है और आप Bhopal में प्राइवेट बीए कॉलेज की लिस्ट चाह रहे हो, top private BA college of Bhopal की लिस्ट चाह रहे हो, तो यार मैं फाइनली आपके लिए top colleges, private colleges for BA के लिए लिस्ट रेडी तैयार करके आपके सामने ले आया हूं। ये जो लिस्ट है यार, ये मेरा ओपिनियन है, मैंने जो रिसर्च किया है, मैंने जो बंदों से बात किया है, उसके बाद फाइनली काफ़ी मेहनत करने के बाद ये मैंने टॉप कॉलेजेस की लिस्ट रेडी किया है। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो जो भी बीए बैचलर ऑफ आर्किटेक्ट करना, सॉरी बैचलर ऑफ Arts, ठीक है, अगर आप लोग करना चाहते हो, इंटरेस्टेड हो, Bhopal से करना चाहते हो, टॉप प्राइवेट कॉलेजेस की लिस्ट चाहिए आपको, है ना, top 1 top 2 rank wise में वो भी, तो मैं आपको यहाँ पे शो करने जा रहा हूँ। और साथ ही साथ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, Fees क्या है, ठीक है, एडमिशन कैसे होता है, प्रोसेस क्या है, ये सब चीज़ें आपको बताते चलूंगा साथ में, ठीक है। तो वीडियो पूरी लास्ट तक देखना है। साथ ही साथ ये जो हमारा चैनल है College Gyan24 YouTube channel है, इस पर अपन सिंगल सिंगल कॉलेजेस की रिव्यू करते हैं और आने वाले कुछ समय में और भी इंटरेस्टिंग कंटेंट आपके लिए इस चैनल पर लेकर आते रहेंगे। तो यार इसको जरूर फॉलो करना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, सेशन को स्टार्ट करते हैं। बट छोटी सी एक और रिक्वेस्ट है, इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चलिए शुरू करते हैं। हे गाइस, College Admission और काउंसलिंग से रिलेटेड किसी भी तरह की इंक्वायरी के लिए आप हमारे साथ अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। Just click on book a call, then on appointment page select your services like college counselling, click on that, choose your date, then choose your scheduled time like this. Now put your email, name, phone number and related question, and then click on that tick button and submit it. So यार, top 10 private BA college in Bhopal Madhya Pradesh, ये लिस्ट मैं आपको शो अप करने जा रहा हूं। पहले ही बता दिया हूं, ये मेरा ओपिनियन है, मानना है आपको नहीं मानना है वो आप पे डिपेंड करता है। ये मेरे रिसर्च, मेरे जो मैंने कॉन्टेक्ट है, मेरे जो रिसर्च है उसके अकॉर्डिंग मैंने बैचलर ऑफ आर्ट की एक लिस्ट बनाई है प्राइवेट कॉलेजेस की, खासकर Bhopal से। मानना ना मानना आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। सो यार आ, बात किया जाए तो top private BA college in Bhopal में तो नंबर 1 पे मैंने the Bhopal the Bhopal school of social science BSS Bhopal को रखा है। रईसी कॉलेज है, हरियाली है, हर तरफ अच्छा कॉलेज है। प्लेसमेंट की बात किया जाए तो प्लेसमेंट भी ज़बरदस्त है। Bhopal का कॉमर्स साइड या आर्ट साइड में कोई टॉप प्राइवेट कॉलेज में आता है तो यही कॉलेज आता है। एडमिशन आपके परसेंटेज बेस पे आराम से हो जाता है, बट यार ये शुरू में तो प्रेफरेंस ये ट्वेल्थ में आपका अच्छा खासा परसेंटेज है तो उस परसेंटेज के बेस पे आपको प्रेफरेंस देंगे। बाद में अगर सीट वगैरह बचता है तो लो परसेंटेज वाले क्राइटेरिया students जो हैं उनको भी एडमिशन मिल जाता है बड़े आराम से, कोई भी विदाउट एनी एंट्रेंस एग्जाम, ठीक है। सो, आगे अपन बात करते हैं इस कॉलेज की डिटेल वगैरह लिखा, थोड़ा बहुत पढ़ ले। एफिलिएशन रिकॉग्नाइज्ड AICTE से रिकॉग्नाइज्ड है, बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी से ये कॉलेज एफिलिएटेड है। कोर्सेज की बात किया जाए तो BBA, BCA, BCom honours, BCom, BA, बहुत सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि यार Bhopal का बेस कॉमर्स Arts के लिए स्पेशल नामी कॉलेज माना जाता है इसको प्राइवेट सेक्टर में, ठीक है। तो अब Fees की बात किया जाए तो अपन सिर्फ बीए की Fees की बात करेंगे तो 21,500, मतलब समझ लो अप्रोक्सीमेट 22,000 के आसपास एक साल की आपकी Fees इस कॉलेज में है। ये एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू हमने आपको दिखाया है, बाकी एग्जैक्ट डाटा चाहिए तो आप हमारे साथ अपना काउंसलिंग बुक कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली इस कॉलेज में कॉल करके अपने इंक्वायरीज को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो यार अगर इसकी बात करें तो ट्वेल्थ पास हो डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा, हो जाएगा, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, बट हाँ परसेंटेज अच्छा होना चाहिए। एडमिशन जब स्टार्ट होता है तब तो ये अच्छे परसेंटेज वाले को ही प्रेफरेंस देते हैं, बट धीरे धीरे जब एडमिशन की एंडिंग होने लगती है, एडमिशन क्लोज होने वाला रहता है, अगर सीट बच जाती है then कम परसेंटेज वाले को भी एडमिशन मिल जाता है, ठीक है। एड्रेस एंड कॉन्टैक्ट इन्फो की बात किया जाए तो यहाँ पे एड्रेस कॉन्टैक्ट इन्फो, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक वगैरह मैंने दे दिया हूँ, अगर आप चेकआउट करना चाहते हो चेकआउट कर लेना। नंबर भी गूगल पे था वो मैंने प्रोवाइड करा दिया, कॉल करके एक बार चेक कर लेना जो भी इंक्वायरी हो, अदरवाइज हम तो हैं ही आपकी हेल्प के लिए। ना दूसरे नंबर पे हमने कैरियर College Bhopal को रखा है। तो यार बीए में बैचलर ऑफ Arts की बात करें तो Bhopal में प्राइवेट कॉलेज में दूसरे नंबर पे कैरियर कॉलेज को बेस्ट माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप बात करोगे ना किसी Bhopal के आपके फ्रेंड्स होंगे या जो भी पढ़ाई कर रहे हैं तो वो भी आपको यही सजेस्ट करेंगे, ठीक है, जो उस फील्ड में थोड़ा बहुत जानकारी रखते हैं। ऐसे ऐरे गहरे से मत पूछ लेना, वरना तो उनको तो ये भी नहीं पता होगा, कॉलेज का नाम सुन के बोलेंगे ये कौन सा कॉलेज है, है ना। सो एफिलिएशन की बात करें तो रिकॉग्नाइज AICTE से रिकॉग्नाइज्ड है, ये भी बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। कोर्सेज की बात करें तो काफ़ी सारे कोर्सेज यहाँ भी कराए जाते हैं, BCom, B library, BBA, BMLT, BPT, BCom honours, BCA, MSc, काफ़ी सारे, ठीक है। आगे बात करते हैं Fees का, तो आप देख सकते हो बीए की Fees यहाँ पे शॉप नहीं है, बट मैं अप्रोक्सीमेट आपको यहाँ पे वैल्यू बता दे रहा हूँ। यहाँ पे जो बीए की Fees है वो भी लगभग इक्कीस हज़ार अठारह से लेके बाईस तेईस हज़ार के पर ईयर के बीच में है अप्रोक्सीमेट वैल्यू। डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप हमसे जरूर कॉन्टेक्ट करना, हम आपको शेयर करेंगे। अप्रोक्सीमेट वैल्यू मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। एड्रेस एंड कॉन्टैक्ट इन्फो की बात करें तो वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट ये सब मैंने प्रोवाइड करा दिया हूँ, आप चेकआउट जरूर करना है, ठीक है। Now admission यहाँ पे भी, यहाँ पे भी एडमिशन वैसा ही होता है जैसे मैंने फर्स्ट कॉलेज, टॉप फर्स्ट कॉलेज की बात किया, कोई एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, बट ये शुरू में ये भी अच्छे परसेंटेज वाले को प्रेफरेंस देते हैं। बट यार देखा गया है इस कॉलेज में थोड़ी बहुत सीट खाली रह जाती है जिसमें कम परसेंटेज कहा जाए सिक्सटी परसेंट से नीचे वाले जो स्टूडेंट है उनको भी बड़ी आसानी से एडमिशन मिल जाता है विदाउट कोई कमीशन और ये सब। तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, किसी दलाल वलाल के चक्कर में मत पड़ना भैया लोग, ठीक है। आजकल बहुत चल रहा है, अपन इस पर भी जरूर एक दिन career talk बात करेंगे। ये जो मार्केट में जो चल रहा है ना क्या बोल सकते हैं, अब छोड़ो हटाओ। सो, तीसरे नंबर पे Bhopal में बीए में मैंने रविंद्रनाथ टैगोर आरएनटीयू Bhopal को रखा है, ठीक है। अच्छा College है, पहले आईसेक्ट नाम से जाना जाता था, आईसेक्ट यूनिवर्सिटी से। आ, यही है ना भाई, मैंने गलत तो नहीं बोल रहा हूँ? I hope वही हो जो मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि यार इतने सारे कॉलेजेस को याद करना थोड़ा सा हमें प्रॉब्लम होता है। आई आई थिंक इसको आईसेक्ट यूनिवर्सिटी पहले कहा जाता था, अब ये शायद आरएनटीयू हो गया है, एक बार वेरीफाई कर लेना। बट ये अब तो भाई ये आरएनटीयू यूनिवर्सिटी है, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, है ना। ये खुद का अपना यूनिवर्सिटी है तो यूजीसी से अप्रूव्ड है। और एफिलिएशन की बात करें तो आरएनटीयू से ही खुद से ही एफिलेटेड है और एआईसीटी, एनसीटी, बीसीआई से भैया पूरी तरीके से एफिलेटेड है। कोर्सेज की बात करो तो BA, BCA, BCom honours, BCom, BA, BPT, BA, BPEd, BEd वगैरह भी काफी सारे कोर्सेज कराए जाते हैं। फलाना ठिकाना पूरी एक लंबी लिस्ट डाल दिया हूं, आराम से बैठ के देखते रहना, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, है ना। Fees की बात किया जाए तो यहाँ पे अपन बात करेंगे बीए की, तो बावन हजार के आसपास इस College में बीए की Fees है। थोड़ा सा महंगा है बट ठीक है, अच्छा है, हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। तो कुछ भी एडमिशन से रिलेटेड भी यार अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है, आपको प्रोसेस में प्रॉब्लम आती है, एडमिशन में आपको समझ में नहीं आया, दो तीन College में आप फंसे हुए हो, तो आप हमारे साथ जरूर अपना काउंसलिंग बुक करें। अभी हमारी जो काउंसलिंग है वो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है आपके लिए, ये मंथ पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट में हम आपकी काउंसलिंग करेंगे। तो यार बुक करो और क्या, और एंजॉय करो अपने जो भी कैरियर से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम हो हम हमारे साथ डिस्कस करो, हमारी टीम आपकी पूरी हेल्प करेंगी, ठीक है। एड्रेस एंड कॉन्टैक्ट इन्फो वगैरह मैं प्रोवाइड करा दिया हूँ, ऑफिशियल लिंक भी प्रोवाइड कर दिया हूँ वेबसाइट की, आप चेकआउट कर सकते हो, नंबर वगैरह वहाँ सब कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, अदरवाइज अपन हैं। बाकी के जो टॉप सेवन की लिस्ट है यार वो इसी में मैंने एड अप कर दिया है। स्टार्टिंग मेन टॉप थ्री के बारे में ही मैं ज़्यादा टॉप थ्री को ही मैटर करता हूँ यार। अगर आपको कभी मुझसे पूछो कि सर किस में एडमिशन लिया जाए, तो मैं हमेशा टॉप थ्री जो कॉलेजेस है ना उनको ही प्रेफरेंस करूंगा, प्राइवेट सेक्टर में खासकर, है ना। टॉप थ्री जो कॉलेजेस है उन्हीं को प्रेफरेंस करूंगा। बाकी अगर आपका पैसे से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आती है या फिर जिस भी चीज़ से प्रॉब्लम आती है, आप थोड़ा सा लो College ढूंढना ढूंढ रहे हो फिर भी टॉप चाहिए, तो टॉप टेन की लिस्ट मैंने आपके लिए रेडी कर दिया है, उसकी लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जरूर चेकआउट करना। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, काफ़ी मददगार होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए रेगुलर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, और आप भी किसी कंटेंट पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.